नमस्ते, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आपका brahmacharya बहुत अच्छे से गुजर रहा होगा। एक बार इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपडेट दें ताकि लोग भी थोड़ा सा और मोटिवेट हो पाएँ। आज ये जो वीडियो होने वाला है ना, थोड़ा सा डिफरेंट होगा। हम लोग क्यू एन ए सेशन भी करेंगे, साथ में लंबे समय तक के लिए brahmacharya ka palan kaise करना है उसको लेकर भी थोड़ा सा डिटेल में डिस्कशन करेंगे। जो भी सवाल आए हुए हैं वो ऐसे हैं जो युवाओं को टारगेट करते हैं सबसे ज़्यादा। युवा जिस चीज़ से सफ़र कर रहा है, ऐसे क्वेश्चन हम लोगों ने उठाए हैं, डिस्कस करें। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि जो भी लोग मेरे साथ लंबे समय तक के लिए brahmacharya ka palan करना चाहते हैं, दो महीने तीन महीने की बात नहीं कर रहा हूं मैं, लॉन्ग टर्म के लिए जो लोग brahmacharya ka palan करना चाहते हैं, अगर आप Instagram पर हैं तो हमारे साथ जुड़िए। Instagram का लिंक आपको मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आइए हमारे साथ जुड़ जाइए, ठीक है। मैं कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा इसके बारे में आने वाले कुछ वीडियोस में। तो चलिए क्यू एन ए सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले किसी पे क्रश आ गया है, समझ नहीं आ रहा क्या करूं। अभी देखिए, अगर आपको क्रश आ ही गया है, आपको पता लगाना है कि इसके पीछे का कारण क्या है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप उसके शरीर से अट्रैक्टेड हैं, चेहरा पसंद आ गया होगा, शरीर पसंद आ गया होगा। अभी तो हार्मोन्स बहे जा रहे हैं ना शरीर में, तो आपको थोड़ा सा यहां पर कंसिडर करना पड़ेगा कि मेरे लिए अभी क्या इंपॉर्टेंट है, क्यों मैं अट्रैक्ट हो रहा हूं किसी की तरफ। इंसान तभी अट्रैक्ट हो सकता है दूसरे की तरफ जब उसको ऐसा लग रहा है कि यार मेरे अंदर कुछ ऐसा है जो उसके पास है, वो मिलेगी तो मैं कंप्लीट होऊंगा। क्रश का मतलब जानते हो क्या है? जिसको आप पा नहीं सकते, दूर से देखते हो और लगता है कि हाँ यार ये सब कुछ है, लेकिन आप नहीं जानते कि अंदर में उसके क्या चल रहा है। इसलिए थोड़ा सा सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि हो सकता है अभी इस उम्र में क्रश आ गया हो जिसके ऊपर आपको आने वाले पांच साल में जब आप पीछे मुड़कर देखोगे तो आपको लगेगा यार मैंने क्या किया, किसको क्रश बना लिया था अपना। हो सकता है, चांसेस है। अगला सवाल, मेरी गर्लफ्रेंड की शादी किसी और के साथ हो चुकी है, बहुत डिप्रेस्ड हूं, कैसे खुद को संभालूं? अच्छा, ये चीज बहुत लोगों के साथ हो चुकी है। करना क्या है, सवाल ये उठता है। कई अलग अलग कारणों से ये हो सकता है। हमें अब देखना यह है कि हम भूल नहीं सकते, चाहकर हम भूल नहीं पाएंगे। अगर हम ऐसा सोचते हैं कि यार भूल जाएं, यार ये मेमोरी निकल जाए दिमाग से, नहीं होगा। करना क्या है, खुद के ऊपर ध्यान देना है। बोलने से होगा नहीं होगा, करने से होगा। क्या करना होगा अब, एक फिक्स्ड गोल बनाना होगा। मान लो आपको एक एग्जाम क्लियर करना है, ठीक है, तो उस जर्नी को आपको एंजॉय करना पड़ेगा। जिस चीज को एंजॉय करोगे ना, टिके रहोगे उसमें बहुत लंबे समय तक के लिए। अगर एंजॉय नहीं कर पा रहे, उसका रस नहीं ले पा रहे, तो वहां से हट जाओगे। माइंड डाइवर्ट करेगा, माइंड आपको वहां से उठाकर कहीं और फेंक देगा। इसलिए थोड़ा सा यहां पर आपको संभलने की देर है।
कोई अगर जा रहा है छोड़ के, कोई चला गया है, हो सकता है आपका एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन वेट कर रहा हो, हो सकता है ये घटना आपकी जिंदगी बदल दे, कोई नहीं जानता। इतिहास गवाह है, बहुत लोगों के साथ ऐसा हो चुका है, ठीक है, बहुत बड़े बड़े नामों के साथ ऐसा हो चुका है और उन्होंने अपनी जिंदगी को बदला है। मैं आने वाले कुछ वीडियोस में उनके बारे में आपको बताऊंगा और डिटेल में, ठीक है। आने वाला जो सवाल है वो है, सुबह सुबह उठकर मेडिटेशन करने में दिक्कत होती है, इसका कोई सॉल्यूशन? आप देखो एक चीज समझो थोड़ा सा, सुबह चार बजे उठ गए, ठंडी का मौसम है, तेज हवाएं चल रही है, फर्श पे बैठे हुए हो। अब तुम बैठोगे पालथी मारकर, तुम्हारे शरीर में दर्द होगा, आदत नहीं है तो। अब सारा ध्यान जो होगा वो हड्डी पर ही जाएगा ना, हड्डी में दर्द हो रहा है, ध्यान कहां से करोगे? नहीं होगा। तुम्हें भौतिकता से ऊपर उठना पड़ेगा, जबरदस्ती नहीं होता ध्यान, कभी जबरदस्ती नहीं होता। अगर किसी और चीज पे फोकस जा रहा है तो फिर फायदा क्या है? अगर आप ध्यान करते हो तो एक टाइम ऐसा आना चाहिए जब आपको ऐसा लगे कि एफर्टलेसली हो रहा है, ये करना नहीं पड़ता, अपने आप हो रहा है। हैबिट लगानी पड़ती है किसी चीज की। जिस तरह से लोग गलत चीजों के प्रति हैबिट लगाते हैं ना, फिर चाह कर भी छोड़ नहीं पाते हैं, उस तरह से आपको मेडिटेशन को करना पड़ेगा, उस लेवल पर जाना पड़ेगा। क्या करना होगा? हर दिन काम करना पड़ेगा उसके लिए, तब होगा। चलो अगला सवाल, क्या brahmacharya टूटने के पीछे स्वप्न दोष सबसे बड़ा कारण है? उनमें से एक कारण है, सबसे बड़ा नहीं, उनमें से एक कारण है। क्यों और कैसे? मान लीजिए किसी को हो गया स्वप्न दोष, ठीक है, अगर वो डिप्रेस्ड हो गया, अगर उसके मन में ऐसा चलने लगा कि फायदा क्या है बचाने का, निकल जा रहा है तो, तो वो जानबूझ के करेगा, डीमोटिवेटेड हो जाएगा। तो इस तरह से स्वप्न दोष नुकसान करता है। आप ये ना सोचे कि स्वप्न दोष से आपका brahmacharya टूटेगा, इनडायरेक्टली होगा ये। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जैसे जैसे brahmacharya के दिन गुजर रहे हैं, देखते जाना है कि brahmacharya में नाइटफॉल की फ्रीक्वेंसी क्या मेरी कम हो रही है, तब आप समझे कि प्रोग्रेस हो रहा है, शरीर के लिहाज से एक प्रोग्रेस हो रहा है। अब मुझे वीर्य के फायदे मिलेंगे, रिटेन कर पाऊंगा मैं, शरीर में रहेगा तब रिटेन होगा। अगला सवाल, घमंड और गुस्से से ऊपर कैसे उठे? सबसे पहले आपको एक चीज समझना पड़ेगा कि ये जो गुस्सा है इसको आपको देखना पड़ेगा, जैसे ही आ रहा है उसको तुरंत वॉच करना पड़ेगा केयरफुली। ओशो इसके बारे में ठीक कहते हैं कि आपको स्प्लिट सेकंड का टाइम मिलता है, उस मोमेंट में आपको देखना पड़ेगा कि ये गुस्सा मेरे तरफ आ रहा है, तैयार हो रहा है कुछ उबाल मारने के लिए। देख लिए तो बच जाओगे, फिर वो बाहर नहीं आएगा, उस तरह से फ्रस्ट्रेशन नहीं निकलेगा। रही बात घमंड की, तो एक बात याद रखें कि यूनिवर्स अपने आप में बहुत बड़ा है, हम चींटी बराबर भी नहीं है, हम कहीं नहीं है, आप ऐसा समझे। देखिए, अगर किसी को घमंड है अपने ऊपर, एक स्टोरी है भगवान बुद्ध की, अपने शिष्यों को शमशान भेज दिया करते थे।
जाओ देखो आखिरी क्षण में क्या होता है, आखिरी पल में क्या होता है, शरीर के साथ क्या होता है, देखो जाकर। जब तक राख नहीं हो जाता ना तब तक देखते रहो। क्यों? ताकि एक तरह से समझ में आ जाए कि ये शरीर का क्या होगा। तो घमंड जो है उसका एक दिन अंत होगा ही होगा। तो क्या घमंड अपने आप में सबसे सुपीरियर लाइफस्टाइल का हिस्सा है? आप अगर कोई चीज अपने लाइफ में ऐड करना चाहते हैं तो क्या घमंड होगा वो चीज? अपने आप से पूछे थोड़ा सा। घमंड से इंसान कहां पहुंचा है? बड़े बड़े लोगों का घमंड टूटा है। इसलिए थोड़ा सा अलर्ट हो जाएं। घमंड करने का तो वैसे भी कोई फायदा है नहीं, जो चीज है वो है, लोगों को पता चल जाता है, इसमें घमंड होने की कोई दरकार भी नहीं है। ठीक है, अब देखो मेन मुद्दे पर आए। लॉन्ग टर्म brahmacharya के लिए क्या क्या चीजें करनी होंगी। सबसे पहले अपने एक्सपीरियंस को ट्रस्ट करो। Trust your experience. आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है brahmacharya को लेकर? फायदा हुआ है? अगर हुआ है तो क्या आप और फायदा नहीं उठाना चाहते? अपने आप से पूछें ये सवाल। कौन नहीं चाहता कि उसको फायदा पहुंचे? अगर आपको फायदा पहुंच रहा है तो उसके ऊपर भरोसा रखें कि आने वाले टाइम में मुझे और भी फायदे मिलेंगे। एक छोटा फायदा भी काफ़ी होता है इसके लिए। मान लो आप brahmacharya ka palan कर रहे हो, आपको लग रहा है कि हाँ यार थोड़ा चेंज आया है, थोड़ा सा ग्लो आया है चेहरे पर, तो क्यों ना मैं इसको और कंटिन्यू करूं, देखूं कहां तक जा सकते हैं इसमें, है ना। अगला जो पॉइंट है वो है distractions will make you strong. देखो होता क्या है असल में, हम सोचते हैं कि वहां डिस्ट्रैक्शन है, जहां देखते हैं वहां डिस्ट्रैक्शन है, छोटी छोटी चीजों में हमें लगता है कि हम फंस गए, ट्रिगर कोई भी चीज हमें कर देती है। लेकिन याद रखें, अगर आप उस वक्त खुद को संभाल लेते हैं तो वो डिस्ट्रैक्शन आपको और मजबूत कर रहा है। वो चैलेंज है, जैसे आप पहाड़ पे चढ़ रहे हो ना, तो एक बड़ा पत्थर आया, आप क्रॉस कर गए, आप करीब जाते हो, अल्टीमेट के करीब जा रहे हो आप, तो जो भी डिस्ट्रैक्शन आ रहा है ऐसा समझो कि यार अगर मैं पार कर गया ना इसको, तो ये मुझे और मजबूत कर देगा, ये मुझे और इंटेंस कर देगा, ये मुझे और पैशनेट कर देगा brahmacharya के लिए। इस तरह से देखना होगा। अगला जो पॉइंट है, बी योर ओन गुरु। देखो हम क्या करते हैं, सोचते हैं कि हमारे सर पे किसी गुरु का हाथ पड़ जाए, हमें आशीर्वाद मिले, ब्लेसिंग्स मिले, है ना, सब चाहते हैं। पॉसिबल है? हर वक्त पॉसिबल नहीं है, हर वक्त गुरु आपके साथ नहीं होगा। भगवान बुद्ध ये कहते हैं कि अगर आपको दिख गया जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, तो फिर आपको मेरी जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो अपने गुरु खुद बनो, ऐसे इंसान बनो जो आपके लिए आइडल हो, खुद बनो, वही इंसान खुद बनो जो आप एक्सपेक्ट करते हो कि हाँ यार ये इंसान तो बड़ा चंगा है, बड़ा मस्त है, आप क्यों नहीं बन जाते? अपने गुरु खुद बनो। अगला जो पॉइंट है वो है मेडिटेशन को लेकर। देखिए, एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको हर वक्त ऐसा लगेगा कि मैं ध्यान में ही हूं। इसके लिए बहुत मेहनत लगेगी, बहुत काम करना पड़ेगा खुद के ऊपर, शरीर को उस तरह से बनाना पड़ेगा। कैसे? अंदर से खुद को फिट रखना पड़ेगा। ऐसी चीज़ें खानी होंगी जो आपके अंदर एसिडिटी ज़्यादा तैयार ना करे, ऐसी चीज़ें खानी होगी जो डिस्ट्रैक्ट ना करे, शरीर में ज़्यादा गर्मी पैदा ना करे, क्योंकि अगर आपका शरीर ही आपका इशू बन रहा है तो ध्यान कैसे करोगे फिर? ये गर्लफ्रेंड क्रश वगैरह के चक्करों में ज़्यादा टाइम बर्बाद हो जाएगा। इससे अच्छा आप मेन चीज़ पर ध्यान दें, सेल्फ को जाने, बहुत आगे जा सकते हैं आप। Instagram पर आइए, हमारे साथ जुड़िए, ठीक है। लिंक आपको मिलेगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो को शेयर करें एक ऐसे इंसान के साथ जो रोज वीर्यनाश करता है, गलत काम करता है। सर्दियों का मौसम है, लोग और ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, है ना, तो उनको ये वीडियो खास तौर पर दिखाएं ताकि उनकी भी मदद हो सके।